दोस्तों नमस्कार। पिछले वीडियो में हमने नेटवर्किंग के बारे में बात की। नेटवर्किंग का महत्व क्या होता है, उससे क्या फ़ायदा हो सकते हैं। तो मैं आपको आज एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूँ, जिसमें से एक बुनकर को अच्छी तरह से नेटवर्किंग करने का फ़ायदा क्या हुआ। वो बुनकर ने अपना एक व्यवसाय छोटा पैमाने पे शुरू किया था। आहिस्ता आहिस्ता उसने नए सैम्पल्स बना के डेवलप करके लोगों को दिखाने लगा। एक बार ऐसा हुआ कि कोई एक अच्छा बायर उनके पास उनका जो बनाए हुए सैम्पल्स देखने आए, काफ़ी उनको चीज़ें अच्छी लगी। मगर अक्सर ये होता है कि जब हम कारीगर कुछ बना के रखते हैं तो बायर और कोई जगह से आते हैं तो उनकी मार्केट अलग तरह की होती है। तो उन्होंने बताया कि मुझे आपके ये डिज़ाइंस पसंद है, मगर मुझे इसमें कलर्स चेंज करने पड़ेंगे और मैं आपको जो है ये पर्टिकुलर आपकी ये डिज़ाइन के स्टोल जो है उसका मुझे 300 पीस का ऑर्डर देना है, आप क्या कर सकेंगे? तो कारीगर ये थोड़ा सोच में पड़ गया कि ये 300 पीस का ऑर्डर, और जब बायर ने ये भी बताया, ख़रीदार ने ये बताया कि मुझे ये 300 पीस दो महीने में मुझे मेरी दिल्ली ऑफिस में मिल जाने चाहिए। तो इनको एकदम सा लगा कि 300 पीस का ऑर्डर और दो महीने के अंदर करना। तो इसने उनसे बताया कि मैं थोड़ा आपको सोच के बताता हूँ, क्योंकि इसने मौका वो देख रहा था मगर वो तय कर नहीं पा रहा था कि मैं 300 पीस दो महीने में बनाऊँ कैसे, और ना भी नहीं बोल सकता था क्योंकि इसमें उसको एक पीस के पीछे कम से कम डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का फ़ायदा हो सकता था। जो चीज़ वो उनको बनाने में दो सौ रुपया सवा दो सौ रुपया पड़ती थी, वो चीज़ बायर जो है उनसे तीन सौ अस्सी रुपये में लेने के लिए तैयार थे। तो एक पीस के पीछे डेढ़ सौ रुपये का भी फ़ायदा हो और तीन सौ पीस बनाए तो कम से कम पैंतालीस पचास हज़ार का फ़ायदा भी मिल सकता था। तो ये जब वो उसने सोचा तो उसने उनसे बायर के लास्ट में बताया कि मैं आपको कल जवाब देता हूँ, आप मुझे आपका फ़ोन नंबर दे दीजिए। इसने शाम को जो है उसके कुछ बुनकर मित्रों के साथ बात किया कि इस तरीके से मेरे पास आज एक बायर आए थे और 300 पीस का वो मुझे ऑर्डर दे रहे हैं, तो मगर मुझे ये पता नहीं चल रहा है कि मैं लूँ या ना लूँ। तो उसका एक दोस्त ने बोला उसमें क्या बड़ी बात है, 300 पीस तो बनाने हैं, हम अगर छः लोग मिलके 50-50 पीस बना लेंगे तो तेरा दो महीने तो क्या, डेढ़ महीने के अंदर अंदर हम उसको सामान दे सकेंगे। इसमें जो भी इनके कलर्स में चाहिए, जो डिज़ाइन में चाहिए, वो आपस में हम लोग समझ लेते हैं, और रेट जो है तुम फिक्स करके दे दो कि तुम जो रेट में बना रहे हो, तुम्हें क्या रेट में वहाँ बाहर ले रहे हैं, और आपस में हम थोड़ा बहुत प्रॉफिट शेयर करके ये ऑर्डर को हम कंप्लीट करके दे देंगे।
तो इस तरीके से अगर जो कारीगर मित्र जो है एक दूसरे में नेटवर्किंग करके अगर अपना बिजनेस करते हैं तो उसमें वो एक नया स्तर पे अपना बिजनेस को ले जा सकते हैं। तो इसमें से ये हमें सबसे बड़ा फ़ायदा इनको ये हुआ कि जब इसने ऑर्डर डिलीवर कर दिया तो दोबारा भी ये बायर से उनको ऑर्डर रेगुलरली आने लग गए और ये छः लोगों की टीम आज कम से कम 20 से 25 लोग एक साथ मिलके वो बायर के साथ सालाना कम से कम 15-20 लाख रुपए का बिजनेस कर रहे हैं। तो इसी तरह आप भी छोटा सा व्यवसाय को आप अपने बड़ा स्तर पे कैसे ले जा सकते हैं उसके बारे में आप सोच सकते हैं। अगले वीडियो में हम इसके बारे में दूसरी बातें करेंगे। मेरा साथ आपको कोई संपर्क करना है तो ये मेरा नंबर है, कभी भी आप मुझे फ़ोन या व्हाट्सएप कर सकते हैं।